नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। देश में बढ़ रहा प्रदूषण अब लोगों के शरीर का ऑक्सीजन लेवल घटा रहा है। इससे सीओपीडी के रोगियों की जान पर बना ही है और ऐसे में प्रदूषण की वजह से सीपीओडी अटैक से दो रोगियों की जान भी जा चुकी है। इसके साथ ही एबीजी जांच में खुलासा हो रहा है कि इन रोगियों के शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ती जा रही है। हवा प्रदूषित होने की वजह से पोस्ट कोविड रोगियों में भी जटिलताएं अब और बढ़ने लगी हैं। इन्हें सेकेंडरी संक्रमण भी हो रहे हैं। वहीं सांस में लेने वाले रोगियों में प्रदूषण जो है वो भारी उनको पड़ रहा है। ऐसे में कोविड लॉकडाउन में प्रदूषण कम होने से इन रोगियों को राहत रही है, लेकिन अब दिक्कतें और ज्यादा बढ़ गई हैं। इसके साथ ही अगर पोस्ट कोविड रोगी जिनके फेफड़े सामान्य स्थिति में आ रहे थे, उन्हें भी अब दिक्कत हो रही है। सांस फूलने के अलावा कुछ रोगियों में निमोनिया की भी परेशानी है और इस स्थिति में बुजुर्ग, बच्चे और सीओपीडी और अस्थमा रोगी खास एहतियात बरतें। और कैसे इन सभी समस्याओं से बचा जा सकता है और क्या-क्या उपाय करने चाहिए, जानिए डॉक्टर बीपी त्यागी से।
जो सीओपीडी बीमारी होती है इसको हम कॉमन लैंग्वेज में अस्थमा बोलते हैं। ये एलर्जी से बनती है। जैसे अगर नाक की, गले की एलर्जी होती है तो वो एलर्जी फेफड़े में होने लगती है। फेफड़े की जो सांस की नलियाँ होती हैं उस पर सूजन पैदा होती है। सूजन पैदा होके बहुत सारे सीक्रीशन, जिसको बलगम बोलते हैं, वो इकट्ठा होता रहता है और मरीज़ को सांस होने में दिक्कत होती है। जब ये पॉल्यूशन लेवल बढ़ता है, जैसे आजकल एनसीआर का पॉल्यूशन लेवल रेड जोन से ऊपर है, तो ऐसे वक्त में जितना भी हमारा ऑक्सीजन है एनवायरनमेंट में वो कम हो जाता है और उसके ऊपर जो दूसरी गैसेज हैं, जैसे हमारा कार्बन डाइऑक्साइड है, एन ओ टू है, सल्फर डाइऑक्साइड है, वो ज़्यादा रहता है। तो ऑक्सीजन हमारे शरीर में जितनी जानी चाहिए उतनी नहीं जा पाती है और उसके ऊपर ये जो कण होते हैं जो हमारे प्रदूषण में होते हैं, ये फेफड़ों के रास्तों की हवा को रोक देते हैं। तो उससे जो ऑक्सीजनेशन प्रॉपर होना चाहिए वो नहीं हो पाता है और, और ऑक्सीजन की कमी बनती रहती है शरीर में। ये जो कमी बनती है उसी की वजह से, ऑक्सीजनेशन कम होने की वजह से इस तरह के उसमें डेथ हो जाती है लोगों की। बचाव करने का एक ही तरीका है कि एनवायरनमेंट में पॉल्यूशन को कम किया जाए और अगर हम बाहर निकल रहे हैं, पॉल्यूटेड एयर में जा रहे हैं, तो हमें मास्क पहनना चाहिए। उसमें डबल मास्क हो तो बेटर है।
एक मास्क हमें गीला अंदर की तरफ पहनना चाहिए जो कपड़े का होना चाहिए, उसके ऊपर एन नाइन्टी फाइव ऊपर पहनना चाहिए। अगर बहुत ज़रूरी है तब इस तरह के मरीज़ इस वाले एनवायरनमेंट में घर से बाहर निकलें, अदरवाइज़ अपने घर में जो फ़िल्टर्स होते हैं, एयर प्यूरीफायर जिनको बोलते हैं, उनको लगा के अपने घर में रहें। ऐसे अगर बाहर आएंगे विदाउट मास्क पहने तो उनको ये परेशानी बन सकती है।
फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.